Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसी पत्तियों के बारे में बताने वाले हैं जिसको डेली यूज करने से या चबाने से आपके दिमाग की नस बहुत तेज होगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि सुबह उठने के बाद इस पौधे की पत्तियाँ चबाने से दिमाग होता है तेज, शरीर को भी मिलते हैं ये गजब फ़ायदे। सुबह सुबह उठकर इस पौधे की पत्तियाँ चबाने मात्र से आपको कौन-कौन से फ़ायदे प्राप्त हो सकते हैं, तो आइए जानते हैं इनके फ़ायदे। तो दोस्तों, आपने कई ऐसे पौधे के बारे में पढ़ा होगा जिनकी पत्तियाँ चबाने से ही कई रोगों को दूर करने में मदद मिलती है। यूँ तो ऐसे ढेर सारे पौधे हैं, लेकिन कुछ का नाम विशेष तौर पर हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहतर माना जाता है। इन्हीं कुछ चुनिंदा पौधे में से एक है जिनका नाम है ब्राह्मी, जिसे देश बूटी के रूप में जाना जाता है और ये दिमाग की सुप्त सुस्त नडियों को खोल देती है। दिमाग को तरोताज़ा और बुद्धि को तेज तर्रार बनाने में इसका कोई सानी नहीं है। इतना ही नहीं, ब्राह्मी ब्रह्मांडल की कोशिकाओं को जागृत कर अनेक प्रकार के तनाव, चिंता, भय, भ्रम से मुक्ति दिलाने का भी काम करती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि सुबह सुबह उठकर इसकी पत्तियाँ चबाने से आपको कौन-कौन से फ़ायदे प्राप्त हो सकते हैं। तो दोस्तों, ब्राह्मी के पत्तियों के फ़ायदे में जानने के लिए हमारा वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों, हमारे वीडियो में नए हैं तो हमारे आयुर्वेदिक नर्सरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं ब्राह्मी के पत्तियों के फ़ायदे। सुबह उठकर ब्राह्मी की पत्तियाँ चबाने से होने वाले फ़ायदे। विकारों को दूर करने में मददगार। ब्राह्मी अनिद्रा के लिए यह एक प्राकृतिक औषधि है और ब्राह्मी को आयुर्वेद की एक ऐसी जड़ी बूटी माना जाता है जो मस्तिष्क संबंधी 97 प्रकार के विकारों को ठीक कर सकती है। डिप्रेशन से निपटने में कारगर। ब्राह्मी को डिप्रेशन को जड़ से मिटाने वाली आयुर्वेदिक औषधि के रूप में माना जाता है और ये दुनिया में यह सर्वश्रेष्ठ बुद्धि वृद्धि दाता प्राकृतिक विलक्षण औषधि है। स्मरण शक्ति बढ़ाने में मददगार करता है। ब्राह्मी मस्तिष्क विकारों में बेहद लाभकारी मानी जाती है और इसे इसके अद्भुत स्मरण शक्तिदायक औषधि गुणों के लिए जाना जाता है।
मस्तिष्क स्वास्थ्य होता है बेहतर। ब्राह्मी की पत्तियों का सुबह सुबह उठकर सेवन करने से आपका विवेक तेज होता है और मस्तिष्क स्वास्थ्य को दुरुस्त रखने में मदद मिलती है। याददाश्त बेहतर बनाती है ब्राह्मी। अगर आपकी याददाश्त कमज़ोर रहती है तो आपको नियमित रूप से सुबह उठकर ब्राह्मी की पत्तियों का सेवन करना चाहिए, जो भुलक्कड़पन से निजात दिलाने में मदद करता है। दिमागी रूप से कमज़ोर लोगों के लिए फ़ायदेमंद। दिमागी रूप से कमज़ोर लोगों को सुबह उठकर नियमित रूप से ब्राह्मी की पत्तियों का सेवन करना चाहिए, जो उनकी मानसिक दुर्बलता को कम करता है और मस्तिष्क स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। कीटाणुओं को ख़त्म करती है ब्राह्मी। ब्राह्मी के सेवन से आपको दिमाग में मौजूद शिथिल कीटाणुओं को ख़त्म करने में मदद मिलती है। इतना ही नहीं, ये ब्रेन की रक्त कोशिकाओं में खून का संचार बढ़ाने का काम करते हैं। वृद्धिवर्धक है ब्राह्मी। ब्राह्मी दिमाग के लिए राहतकारी, शांतिदायक होती है। इसके अलावा ब्राह्मी मेधा को हितकारी, बुद्धि वृद्धिदायक, बुद्धिमान बनाने में सहायक है। चिंता दूर करने में लाभकारी। चिंता व बार बार भूलने की आदत मिटाने वाले, भय भ्रम नाशक, समय पर नींद लाना, अनिद्रा, तनाव, डिप्रेशन, मानसिक विकार, मिर्गी आदि रोग दूर करना इसका प्रमुख कार्य है। शरीर में ब्लड शुगर लेवल को सही तरीके से रेगुलेट करने में भी ब्राह्मी अहम योगदान देता है। इसके साथ ही साथ हाइपोग्लाइसीमिया के लक्षणों से भी आराम दिलाने में सहायक है। बालों में डैंड्रफ या फिर खुजली की समस्या भी ब्राह्मी के प्रयोग से ठीक हो सकती है। तमाम तरह की सौंदर्य समस्याओं में ब्राह्मी का प्रयोग औषधि के रूप में किया जाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का काम करते हैं। ब्राह्मी साइक्लोऑक्सीजनेस, कास्पेस और लिपोक्सीजनेस जैसे एंजाइमों को रोकने में मदद करती है, जो दर्द और सूजन पैदा करने में मुख्य भूमिका निभाते हैं। इसीलिए ये गठिया से पीड़ित लोगों के लिए भी फायदेमंद है। अगर आपके लंबे बाल करना चाहते हैं तो आप ब्राह्मी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने स्कैल्प पर ब्राह्मी लगा सकते हैं। ये बालों को पोषण देने का काम करता है। ये बालों को झड़ने से रोकने में मदद करता है। ब्राह्मी विटामिन और मिनरल का अच्छा स्रोत है। इसमें मौजूद फाइबर आंतों में से हानिकारक पदार्थों को साफ करके पाचन तंत्र को मजबूत करता है। साथ ही पाचन प्रणाली को धीमा कर भरपूर ऊर्जा प्रदान करता है और मल की मात्रा को बढ़ाता है।
मिर्गी के लिए ब्राह्मी के उपचार। आयुर्वेद में ब्राह्मी का उपयोग सदियों से नर्व टॉनिक के रूप में जैविक और कार्यक्षम नर्वस सिस्टम के विकारों को दूर करने के लिए किया जाता है। वहीं अगर मिर्गी की बात करें तो कई आयुर्वेद दवा का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें एंटीपिलोपिट गुण पाया जाता है। इस मेंटेट नामक दवा में ब्राह्मी भी शामिल है। ऐसे में हम कह सकते हैं कि ब्राह्मी के सेवन से इस रोग को दूर किया जा सकता है और बीमारी के दौरान भी इसका उपयोग करने से फ़ायदा होता है। इस अद्भुत जड़ी बूटी का उपयोग अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी सांस संबंधी समस्याओं के साथ साथ मिर्गी के इलाज भी किया जा सकता है। इसका उपयोग मूत्र मार्ग के संक्रमण, उच्च रक्तचाप, रक्त के रोग, गठिया व हेपेटाइटिस के उपचार के लिए भी किया जा सकता है। इसमें एंटीबायोटिक व एंटीफंगल गुण भी मौजूद होते हैं जो घावों को भरने में उपयोगी माने जाते हैं। ब्राह्मी में एस्ट्रिंजेंट गुण पाया जाता है जो त्वचा के लिए फ़ायदेमंद होता है। कई सौंदर्य प्रस्थानों में एस्ट्रिंजेंट का इस्तेमाल किया जाता है। एस्ट्रिंजेंट त्वचा के रोम छिद्रों को साफ करके अतिरिक्त तेल को हटाने का काम करता है। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्राह्मी के अर्क को गुलाब जल के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएँ, फिर पाँच मिनट के बाद इसे पानी से धो लीजिए। ब्राह्मी के अंदर पाए जाने वाले पेंटासाइक्लिक ट्राइटरपीन का उपयोग आमतौर पर एंटी रिंकल यौगिक के रूप में किया जाता है, जो चेहरे की झुर्रियाँ को दूर कर चेहरे को स्वस्थ बनाने में मदद कर सकते हैं। साथ ही इसमें पाए जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट गुण फ्री रेडिकल्स से लड़ने और त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करने के साथ साथ झुर्रियाँ व सूजन को कम कर सकता है। तो आप इसका उपयोग ब्राह्मी चूर्ण को पानी के साथ मिलाकर पेस्ट बना लें, फिर आप इसे चेहरे पर फेस पैक की तरह इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, ये थे ब्राह्मी के फ़ायदे। तो आप भी इसके पत्तियाँ डेली खाली पेट आप सुबह यूज़ करिए और अपने ब्रेन को तेज करिए। तो दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा आपको हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम कोई नया वीडियो बनाए तो आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। दोस्तों, हमारा वीडियो शेयर और लाइक करना नहीं भूलिएगा। Thank you.